पता है मैं कौन हूँ? Shankar alias double smart.
It's working.
बताते हैं। एक ही रूल है, हम सातों के फोन रात खत्म होने तक पब्लिक प्रॉपर्टी है।
महापूजा के आखिरी दिन तक उसे रोकना ही होगा, वरना महाविनाश होगा।
दोस्तों, एडवेंचर जैसे लेकिन देसी फिल्म देखनी है या फिर हॉरर कॉमेडी का अच्छा दोस्त चाहिए, दोनों सवालों का जवाब है stree 2। देख लीजिए। अगर आपने फिल्म का पहला पार्ट स्त्री देखा है तो जाहिर है कि आपको इस फिल्म का इंतजार जरूर रखा होगा। ये फिल्म उन उम्मीदों पर खरी उतरती भी है। तो अगर आप इस स्वतंत्रता दिवस फिल्म देखने का मूड बना चुका है तो इस वीडियो को पूरा देख लीजिए, फिल्म का मजा दोगुना हो जाएगा। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे stree 2 मूवी का स्टोरी कैसा है। वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, फिल्म की कहानी वहीं से शुरू होती है जहां से पुरानी फिल्म खत्म हुई थी। सुंदरी नाम के गांव वालों को स्त्री से छुटकारा तो मिल चुका था, लेकिन गांव वालों को ये नहीं पता था कि उनके सामने उससे बड़ी समस्या भी आने वाली है। इस बार स्त्री ना होने का फायदा उठाकर सरकटा नाम का एक फिकास गांव में तबाही मचाने आ चुका है। पिछली बार की ही तरह इस बार भी इस तबाही को रोकने का जिम्मा विक्की यानी rajkumer rao के कंधों पर आ गया है, जिसमें उनकी मदद जना यानी अभिषेक बनर्जी, बिट्टू यानी अपार शक्ति खुराना और रुद्र यानी पंकज त्रिपाठी करते हैं। उनकी ताकत बनने के लिए श्रद्धा कपूर के कैरेक्टर को भी एंट्री होती है। इंसान और फिकास चुड़ैल भूत के बीच इस महायुद्ध में क्या होता है ये जानने के लिए आपको फिल्म देखनी चाहिए। लगभग ढाई घंटे की फिल्म का इंटरवल कब आता है ये पता नहीं चलता है। फिल्म सरपट दौड़ती हुए आगे बढ़ती है और ये किसी भी फिल्म का सबसे पॉजिटिव पार्ट होता है कि उसे देखते समय आपको ये एहसास ही नहीं हो कि कब टाइम निकल गया, वरना अगर फिल्म कहीं भी लंबी लगी तो वह वजिल होने लगती है। फिल्म में ये कमी है ही नहीं। इंटरवल के बाद मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस ऐसा था कि मैं कुछ देर बाद इस बात से डरने लगा था कि अब थोड़ी ही देर में फिल्म खत्म हो जाएगी। ऐसा इसीलिए क्योंकि इतने दिनों बाद अगर आपको हाल में कुछ अच्छा देखने को मिल रहा है तो आप चाहेंगे कि उसका मजा जितना ज़्यादा लिया जा सके उतना अच्छा। एक्टिंग की बात करें तो अगर ये कहा जाए कि rajkumer rao ने बेहतरीन काम किया है तो ये अधूरा लगेगा। अगर हम ये कहें कि पंकज त्रिपाठी, अपार शक्ति खुराना और अभिषेक बनर्जी ने भी शानदार एक्टिंग की है तो ये बात भी जस्टिफाई नहीं होगी। किसी भी फिल्म को बेहतरीन बनाने के लिए सारे जरूरी एलिमेंट्स में से एक एक्टिंग वाला एलिमेंट्स भी है और इस फिल्म में वो इतना गजब का है कि आप किसी एक को तारीफ कर ही नहीं सकते। अगर यूं कहे कि इन सारों ने मिलकर सिर्फ और सिर्फ गजब किया है तो ये बात पूरी तरह से फिट बैठती है। हर एक सीन में जब भी ये सारों एक साथ होते हैं या इनमें से कोई भी सोलो दिखता है, एक्टिंग कर ही नहीं होते। दरअसल एक्टिंग जो रहते हैं एक ही फिल्म में कोई एक्टर्स की एक साथ इतनी गजब की कामिंग टाइमिंग बहुत कम देखने को मिलती है। श्रद्धा कपूर पहले पार्ट की तरह खूबसूरत और बेहतरीन लगी है। डायरेक्शन की बात करें तो डायरेक्शन की कमान अमर कौशिक के ही हाथ में है। उन्हें जैसे वरदान मिला हो इस तरह की हॉरर कॉमेडी में कुछ बेहतरीन रस देने का, उन्होंने फिर से बेहतरीन ही रचा है। इसके पहले उन्होंने भेड़िया और स्त्री जैसे कमाल की फिल्म बनाई है, जिन्होंने हॉरर कॉमेडी को इंडिया में नया आयाम दे दिया है। पूरी फिल्म में उन्हें इस बात का ख्याल रखा है कि दर्शक नाराज नहीं होने चाहिए। कहानी को कुछ ऐसा प्रेस किया है कि डराने वाले सीन से लेकर रुलाने वाले सीन तक हर जगह हंसने के लिए कोई ना कोई मौका दर्शकों को मिल ही जाता है। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care.